इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत में दर्द और सूजन को दूर करने के लिए किया जाता है। इस प्रकार यह रूमेटोइड अर्थराइटिस, एंकिलोजिंग स्पॉंडिलाइटिस और ऑस्टियो ओथराइटिस जैसी समस्याओं में दर्द और सूजन को प्रभावी धंक से कम करता है। इंजेफलेम टैबले पेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के अनुसार ही लिया जाना चाहिए। पेट को बचाने के लिए भोजन या दूद के साथ लेना चाहिए। दवा को नियमित रूप से सही समय पर लेने से इसकी प्रभावकारिता बढ़ जाती है। जब अगर आप इस दवा को दीर-कालिक उपचार के लिए ले रहे हैं तो आपका डॉक्टर नियमित रूप से अपने किड्नी फंक्शन, लिवर फंक्शन और रक्त के घटकों की निगरानी कर सकता है। दीर-कालिक उप्योग से पेट में रक्तसराव और किड्नी की समस्याएं तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद